हेलो नमस्कार बच्चों, आप सबों का स्वागत है आपका प्यारा channel A to Z study point पर। आज आप देख रहे हैं gyansetu अधिगम संवर्धन कार्यक्रम pragati कार्यपुस्तिका हिंदी का अध्ययन करेंगे। तो आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी subscribe कर लीजिए और अपनी कार्यपुस्तिका की सारी सॉल्यूशन को पूरा कीजिए और अच्छी तरह से पढ़ाई कीजिए। आइए क्लास को शुरू करते हैं और आज का पेज कौन सा है चलिए देखते हैं। बच्चों आज की शुरुआत देख रहे हैं कौन सा पेज नंबर है। पेज नंबर आप देख रहे हैं पेज नंबर नाइन है। तो आप भी अपना पुस्तक कार्य पुस्तिका को खोलें और पेज नंबर नौ में देखें कि क्या किस तरह से समझाते हैं। बच्चों आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, पहले अच्छी तरह समझिए और उसके बाद पसंद आवे तो हमारे चैनल को subscribe कीजिएगा। आइए देखते हैं क्या लिखा है कि वर्ण शब्दबोध और संयुक्ताक्षर। संयुक्ताक्षर का मतलब ये होता है कि उसमें एक पूरा शब्द और एक आधा शब्द, दोनों शब्द को जोड़ने से संयुक्ताक्षर बनता है, जो आपके सामने में दिखाई दे रहा है। ये आपका संयुक्ताक्षर जो लिखा है, ये आपका संयुक्ताक्षर शब्द हुआ बच्चों। अब इसको क्या कहते हैं कि नीचे दिए गए शब्दों को पढ़कर और समझकर लिखिए। तो इसको क्या कहना का मतलब है कि ब च संयुक्त च आकार, क्या हो गया बच्चा। बच्चों पहले पढ़िए, स च संयुक्त च आकार, सच्चा हो गया। तो ये कहेंगे ये कौन सा है, ये आपका तालेबर स नहीं है, मूर्धन स नहीं है, ये आपका दन स है। याद रखिएगा, दन स च संयुक्त च आकार, सच्चा हो गया आपका। उसके बाद क्या लिखा है, क च संयुक्त च आकार, कच्चा हो गया। तो इसको बच्चों इस तरह से पढ़ेंगे। और उसके बाद देख रहे हैं यहाँ क्या लिखा है, म च संयुक्त छ र, क्या हो गया, मच्छर हो गया। तो यहाँ क्या लिखा है, च संयुक्त छ है, तो आगे में क्या लिखेंगे, म लिखेंगे, और यहाँ अंत में क्या लिखेंगे, र लिखेंगे। क्या आ जाएगा, म च संयुक्त छ र, क्या हो जाएगा, मच्छर हो जाएगा। इस तरह से आप तोड़ तोड़ कर इसे पढ़कर लिखने का प्रयास करेंगे। बच्चों अब लिखना शुरू कीजिए। यहाँ क्या लिखेंगे, यहाँ पर बच्चों देख रहे हैं यहाँ पर क्या लिखा है, ब च संयुक्त च आकार। यहाँ आपको आ की मात्रा को लगा के लिखना है। उसी तरह यहाँ क्या लिखेंगे, स च संयुक्त च आकार, सच्चा हो गया। फिर यहाँ क्या लिखेंगे, क च संयुक्त च आकार, कच्चा हो गया। इस तरह से लिखेंगे। फिर यहाँ क्या लिखेंगे, आपका आधा च और छ है, तो यहाँ क्या लिखेंगे, म लिखेंगे, और यहाँ आपका क्या बच गया, र। तो म च संयुक्त छ र, क्या हो गया, मच्छर हो गया। फिर क्या लिखेंगे, अ च संयुक्त छ आकार, क्या हो गया, अच्छा हो गया। अब यहाँ क्या लिखेंगे, ल आधा च बोलते हैं, छ दीर्घई, क्या हो गया? लच्छी हो गया। इस तरह से बच्चों इसको लिखने का प्रयास करेंगे अच्छी तरह से। अब यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है, ये आपका मक्खी है ना, तो यहाँ क संयुक्त है <clears throat> और ख है, तो यहाँ क्या करेंगे, यहाँ लिखेंगे म क संयुक्त ख दीर्घई, मक्खी हो गया। फिर इसको पढ़कर लिखेंगे म आधा क ख न, मक्खन हो गया। फिर इसको लिखेंगे द आधा क हर्षई ख न, ये दक्षिण हो गया। यहाँ क्या है, क संयुक्त है और ख में क्या है, ख में हर्षई है। ये द क संयुक्त ख हर्षई न, ये तो दक्षिण आपका हो गया। याद रखिएगा यहाँ क में हर्षई नहीं है, ये ख में हर्षई है, याद रखिएगा, क्योंकि इसके पहले में आधा वर्ण है जो संयुक्त वर्ण इसमें कहा जाता है। आइए उसके बाद देखेंगे यहाँ पर ये आपका क्या है, ये आधा सौ तो आकार लिखेंगे और यहाँ क्या लिखेंगे, ब लिख देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, बस्ता। यानी इसी को पढ़ पढ़ के आपको लिखना है। यहाँ क्या लिखेंगे, म आधा सौ तो, यानी आधा सौ बोलिए या संयुक्त बोलिए, ये आपको बोलना है। ये क्या है, सौ आधा सौ तुमाकर, सस्ता हो गया। तो ये आपका क्या है, ये ताले वर्ष नहीं है, ये मूर्धन नहीं है, ये आपका दंशो है। इस चीज़ को याद रखिएगा बच्चों। आइए उसके बाद देख रहे हैं यहाँ पर क्या लिखा है। यहाँ आपका दो नंबर देख रहे हैं, नीचे दिए गए शब्दों को पढ़कर खाली स्थान में लिखिए। यानी आपको यहाँ पढ़ पढ़कर खाली स्थान में लिखना है। तो क्या लिखेंगे, कुम्हार, तुम्हारी, इस तरह से लिखेंगे। बच्चों देख रहे हैं, इस तरह से आप समझकर लिखने का प्रयास करेंगे। आपकी सुविधा के लिए हम लिख दिए हैं, तो आप अच्छी तरह से पढ़ें। क्या क्या पढ़ेंगे, कुम्हार, तुम्हारी, तुम्हें, अब्बा, छज्जा, मक्खी, मच्छर, सज्जन, स्टूल, सिहाई, योग्य। इस तरह से बच्चों लिखेंगे, पढ़ेंगे तो आपको बहुत ही अच्छी तरह से जानकारी हो जाएगी कि क्या किस तरह से पढ़ाया जाता है। अब यहाँ लिखा है तुम्हारा, क्या पढ़ेंगे, तुम्हारा, तुम्हारे, अम्मा, सुग्गा, पत्थर, बग्घी, लज्जा, स्कूल, स्टेशन, स्थान, युग्म। बच्चों इस तरह से देख देख कर बार बार आप पढ़ें, समझें तो आपको हिंदी की जानकारी काफ़ी ही महत्वपूर्ण ढंग से अच्छी हो जाएगी। उम्मीद है बच्चों आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। आप video को like करते चलिए और दोस्तों के भी share कीजिए।
बच्चों देख रहे हैं यहाँ पर क्या करा, वर्ण शब्द बोध र का प्रयोग। चित्रों को देखकर उनके नामों को पढ़िए और लिखिए। बच्चों देख रहे हैं आपके पास क्या दिखाई दे रहा है कि चित्रों को देखकर उनके नामों को पढ़िए और लिखिए। यहाँ लिखा है फ्रॉक, यहाँ है चंद्रमा, ये है ड्रम, ये है ट्रक, ये है ट्रैक्टर और ये आपका है ट्रेन। तो इसे अच्छी तरह से पढ़ें और इसे बार-बार लिखें। यहाँ पर देख रहे हैं बच्चों, आप इस तरह से लिखेंगे, आपको दिखाई दे रहा है। इसी तरह से आपको साफ सुथरा पेंसिल से ये लिखना है। अब नीचे भी देख रहे हैं, दिए गए शब्दों को पढ़िए, समझिए और लिखिए। तो इसको चर्म, मुर्गा, गर्म, अर्थ, धर्म, मार्ग, भरता, नर्तक, ऐसे शब्द को पढ़ पढ़ कर बच्चों आपको लिखना है। यहाँ जो जगह आपका दिया है तो यहाँ आप पढ़ पढ़ कर लिखेंगे, जो आपकी सुविधा के लिए हम लिख कर बताए हुए, इसे पढ़ कर लिखिएगा। और नीचे में क्या दिया है कि नीचे दिए गए संयुक्त व्यंजनों से बनने वाले शब्दों को पढ़िए, समझिए और लिखिए। तो इसको पहले पढ़ लेते हैं, क्या कह रहा है। लिखिए, क्या लिखा है कि बस्ता अस्त है, ढ है, तो क्या हो गया, बस्ता, गड्ढा, मट्ठा, प्याली, मच्छर, कच्चा। तो ऐसे ही आपको पढ़ पढ़ कर यहाँ आपको लिखना है। बच्चों आपकी सुविधा के लिए यहाँ पर लिख दिए हैं और ये पेज नंबर 10 से देख रहे हैं बच्चों। पुनः एक बार पढ़ लीजिए क्या है, बस्ता, गड्ढा, मट्ठा, प्याली, मच्छर, कच्चा। और इसी तरह से आपको पुनः लिखते हुए चलना है। उम्मीद है बच्चों आज का क्लास आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ऐसे नए नए टॉपिक पाने के लिए हमारे AtoZ study point channel को subscribe करें और अच्छी तरह से मन लगाकर पढ़ाई करें।